त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव भागलपुर जिले में द्वितीय चरण से प्रारंभ हो रहा है। सबसे पहले जिले के जगदीशपुर प्रखंड के चौदह पंचायत के विभिन्न पदों के लिए नामांकन की प्रक्रिया समाप्त हो गई। जगदीशपुर प्रखंड कार्यालय में पाँच पदों पर हुए नामांकन में लगभग 1350 अभ्यर्थियों ने अलग अलग पदों के लिए अपना पर्चा दाखिल किया है। हालाँकि नामांकन प्रक्रिया का अंतिम दिन होने के कारण प्रखंड कार्यालय में गहमा गहमी कम दिखी। इस दौरान भवानीपुर देसरी पंचायत से नामांकन करने पहुँचे राजकुमार रंजन ने निवर्तमान मुखिया के कार्यों पर नाराजगी जाहिर करते हुए पंचायत के लोगों के सहयोग से अपने पंचायत के सर्वांगीण विकास की बात कही।
तो हम लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी है और आ, आज नामांकन देने के पहले ही हम लोग बहुत प्रयास कर चुके हैं पुल के लिए। तो हमारे गांव में पहले रोड भी नहीं था, हम लोग कैंडिडेट भी नहीं थे, हम लोगों के गांव में मुखिया भी नहीं था, फिर भी हम लोगों ने अपना दौड़ भाग करके हम लोगों ने अपना रोड बनाया।
और ये पंचायत समिति पद पे हैं, लगातार दो बार जीती थी, ये तीसरी बार नॉमिनेशन कराई है।
इस बार क्या मुद्दा लेके पंचायत में?
मुद्दा मेरे पंचायत में वही है, नल नाला का जो पुराना मैटर रहा था छुटा हुआ वो है।
वहीं जगदीशपुर बीडीओ तरुण केसरी ने नामांकन प्रक्रिया शांतिपूर्ण होने का दावा करते हुए 16 सितंबर को स्क्रूटनी, 18 सितंबर को सभी प्रत्याशियों को सिंबल अलॉटमेंट करने और प्रखंड के सभी 14 पंचायत में 29 सितंबर को चुनाव संपन्न कराए जाने की बात कही। साथ ही प्रखंड विकास पदाधिकारी ने बताया कि 1 और 2 अक्टूबर को भागलपुर के सबौर एग्रीकल्चर विश्वविद्यालय में जगदीशपुर प्रखंड का मतगणना होगा।
पिछले शनिवार तक हम लोग को बारह सौ अंठावन नामांकन पत्र विभिन्न पदों के लिए प्राप्त हुआ था। आज हम लोग का अंतिम तीन, आज अंतिम तिथि है। चार बजे तक जो भी काउंटर पर आ जाएंगे उनका नामांकन हम लोगों ने लेना बोल दिया है, अनाउंसमेंट भी कर दिया है बार बार। और सभी का नामांकन पत्र जो भी प्राप्त हो रहा है हम लोग को, हमको सभी को डिजिटाइजेशन कराना है। तो डी से पहले तक जो भी बारह सौ अंठावन हम लोग को मिला था, हम लोगों ने करा लिया है लगभग। आज जो प्राप्त होगा हम लोग कल तक उसको करा लेंगे, उसके बाद ही प्रपत्र सात का फाइनल हो जाएगा। और फिर अठारह तारीख, सोलह तारीख तक समीक्षा की तिथि है, अठारह तारीख को नाम वापसी प्लस हम लोग फाइनल सिंबल का अलॉटमेंट कर देंगे। और वितरण का जो भी ईवीएम वगैरह की तैयारी वगैरह यही लोकनाथ विद्यालय में की जाएगी, वहीं से वितरण ईवीएम का होगा।
भागलपुर के हबीबपुर थाना क्षेत्र के कासिमबाग में रंजीत चौधरी के घर से anti liquor task force inspector Pramod Shah के नेतृत्व में छापेमारी का अभियान चलाया गया, जिसमें रंजीत चौधरी के घर से 15 लीटर देसी शराब टीम के द्वारा बरामद किया गया। छापेमारी के दौरान घर के सभी लोग फरार हो गए। पंचायत चुनाव की सरगर्मी के बीच लगातार एंटी लीकर टास्क फोर्स के द्वारा जिले भर में शराबियों और शराब कारोबारियों के खिलाफ लगातार अभियान चलाया जा रहा है, जिससे लाल पानी के कारोबारियों के बीच हड़कंप का माहौल देखा जा रहा है।
जगदीशपुर प्रखंड के पंचायत चुनाव नामांकन कार्य समाप्त होते ही प्रत्याशियों ने चुनाव प्रचार कर जनता को रिझाने का काम शुरू कर दिया है। इसी क्रम में सैनो पंचायत के निवर्तमान मुखिया भैरव यादव ने सैनो बदलूचक कोला योगीबीर गांव जाकर जनसंपर्क अभियान चलाया। अपने कार्यकाल के दौरान किए कार्यों का बखान किया। अपने कार्यकर्ताओं के साथ उत्साहित भैरव यादव ने बताया कि जनता जनार्दन मुझे जिताने का विश्वास दिला रही है। उन्होंने कहा कि जनता ने मेरे कार्यकाल में विकास को देखा है और अगले कार्यकाल में विकास के कार्यों को और गति दी जाएगी।
आशीर्वाद लगता है मुझे मिलवे करेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। गरीब गुरबा का मैं सहयोग करता हूँ और गरीब गुरबा मुझे मदद करेगा। मैं किसी का आज दिन तक गलत नहीं किया हूँ। हाँ, विकास के नाम पे वोट लेंगे और विकास मुझे वोट देगा विकास के नाम पे। मैं किसी जाति और धर्म के नाम के वोट नहीं लेता हूँ। मैं सब दिन मुस्लिम समाज और यादव समाज, ब्राह्मण समाज, बाबू साहब हो, मंडल समाज हो, तांती समाज हो, मैं सबसे मिल के रहता हूँ। और ये नहीं कि मोदी जी की तरह जय श्री राम बना देंगे काम, वो काम नहीं करते हैं। मैं भी हिंदू हूँ, मैं भी राम का पूजा करता हूँ। ये मुस्लिम है, ये अपना अल्लाह का पूजा, अल्लाह ईश्वर तेरे को सबको सम्मत दे भगवान, हम वही आदमी हैं।
पूर्वी Bihar के सबसे बड़े अस्पताल जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल में पहली बार एक ऐसी बच्ची का जन्म हुआ है जो पूरे भागलपुर में चर्चा का विषय बना हुआ है। दरअसल मुंगेर की धरारा की प्रमिला देवी ने 6 सितंबर को सफेद बालों वाली बच्ची को जन्म दिया है। नवजात का रंग भी दूधिया गोरा है। मायागंज अस्पताल में बच्ची को देखने के लिए जन्म के बाद से काफी भीड़ जमा हो रही है। बताया जा रहा है कि हजारों में से बच्चा पैदा होता है, लेकिन मायागंज अस्पताल में पहली बार ऐसी बच्ची ने जन्म लिया है जिसके बाल सफेद हैं। बच्ची की मां ने बताया कि 6 सितंबर को मुंगेर के सदर अस्पताल से मायागंज अस्पताल रेफर किया गया। उसी रात सिजेरियन पद्धति से बच्चे का जन्म हुआ। भागलपुर के जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल में मेडिकल के छात्र छात्राओं ने एकेयू के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। छात्र छात्राओं के द्वारा परीक्षा परिणामों में घोटाले का आरोप लगाया जा रहा है। उनका कहना है कि परीक्षा परिणाम सही तरीके से घोषित नहीं किया गया है, जिसके कारण इस साल हमारे बैच में लगभग 40 बच्चे फेल हो गए हैं। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ और ना कभी हो सकता है। हर साल एग्जाम होता है और 3 से 4 बच्चे ही फेल होते थे, लेकिन इस बार परिणाम कुछ ऐसा घोषित किया कि 40 से अधिक बच्चे को फेल कर दिया गया। छात्र छात्राओं ने कहा कि एकेयू को लगता है कि हम स्टूडेंट्स बेवकूफ़ हैं, मुश्किल दौर में तैयारी कर हमने परीक्षा दिया है, उसके बाद बेवजह हम लोगों को फेल कर दिया गया है। कई छात्र छात्राओं को एक मार्क से फेल किया गया है।
एक मार्क से फेल होना कैसे संभव हो सकता है, या उन लोगों को समझना होगा जिन छात्रों के साथ ऐसा हुआ है वो किस परिस्थिति से गुजर रहे होंगे। यह पूरी तरह से अमानवीय है। हम छात्र छात्राएं परीक्षा परिणाम का विरोध करते हैं। हमारी मांगे हैं कि पुनः कॉपी जांच कराई जाए और सही तरीके से परिणाम को घोषित किया जाए। प्रदर्शन के दौरान ओपीडी सेवा ठप रही।
अभी तक के इतिहास में ऐसा पहली बार हो रहा है कि हमारे बैच में इतने लोग फेल हो रहे हैं। तो इसका कारण क्या हो सकता है? मतलब क्या लगता है कि क्योंकि हमारे बैच सबसे बेवकूफ़ बैच आया है, ऐसा तो नहीं हो सकता है ना कि इतने साल से चला आ रहा है, मैक्सिमम चार से पाँच बच्चे फेल होते थे और यहाँ पे क्या है कि चालीस बच्चे फेल हो रहे हैं। तो एक तो हम लोग का पैटर्न चेंज हो गया, चलिए उसमें भी हम लोग हैं सहमत है कि चलिए पैटर्न चेंज हो गया, कोई बात नहीं, हम लोग वैसे एग्जाम दे रहे हैं, अपने को प्रिपेयर किए कि हाँ हम लोग इस मुश्किल दौर में भी एग्जाम दिए। उसके बाद इन लोग क्या बोले कि हम लोग का रिजल्ट आया, चालीस बच्चे फेल हैं, तो इन लोग क्या बोल रहे हैं कि टेक्निकल रीजन के इशू के वजह से हम लोग को ऐसा रिजल्ट देना पड़ा है। हम लोग खुद नहीं पता था कि कैसे मार्किंग करना है, कैसे कॉपी चेक होगा, ठीक है। तो अब जो बच्चे, जिस बच्चे पे ये गुजर रहा है उनका आप मनोस्थिति समझिए कि वो किस फेज से गुजर रहा है। कि।
भागलपुर के लोग इन दिनों अपराधियों और नशे के खिलाफ एकजुट हो रहे हैं। देर शाम बबरगंज थाना क्षेत्र के मोगलपुरा कव्वाली मैदान में बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें बबरगंज थाना प्रभारी पवन सिंह, मोगलपुरा हुसैनाबाद कमेटी के सदर शेर खान, सचिव मोहम्मद बिलाल, खजांची सादमनी सहित बड़ी संख्या में स्थानीय लोग मौजूद थे। बैठक के दौरान अपराधियों और नशा के धंधाबाज और नशेड़ियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की बात करते हुए ऐसे तत्वों के मोहल्ले में प्रवेश पर रोक लगाए जाने का ऐलान किया गया। सुल्तानगंज थाना क्षेत्र के ब्लॉक रोड खादी ग्रामोद्योग के प्रांगण में स्थित किराना दुकान में देर रात अज्ञात चोरों ने दीवार काटकर दुकान के अंदर रखे साबुन, तेल, हॉर्लिक्स सहित नकदी रुपये की चोरी कर ली। घटना के बाबत अब्जूगंज पंचायत के रहने वाले पीड़ित विनोद कुमार शाह ने बताया कि देर शाम हम दुकान बंद कर घर चले गए। सुबह जब दुकान खोलने आए तो देखा कि पीछे का दीवार कटा हुआ है और सारा सामान बिखरा पड़ा हुआ है। उन्होंने बताया कि 2013 में भी चोरों ने दीवार काटकर पचास हजार से अधिक की चोरी कर ली थी। आज भी पचास हजार से अधिक की चोरी कर ली गई है। इस बाबत पीड़ित ने सुल्तानगंज थाने में आवेदन देकर अज्ञात चोरों के खिलाफ मामला दर्ज कराया है।